Hello everyone, welcome to another chemistry lecture. Our topics are diffusion और EffusionDiffusion एक कुदरती अमल है जहां पार्टिकल्स जैसे मॉलिक्यूल्स या आयंस ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन वाले एरिया से कम कॉन्सेंट्रेशन वाले एरिया में फैल जाते हैं। ये ऐसा ही है जब आप किसी कमरे के एक कोने में परफ्यूम की बोतल खोलते हैं और वक्त के साथ साथ खुशबू के मॉलिक्यूल्स आहिस्ता आहिस्ता पूरे कमरे में फैल जाते हैं ताकि आप उसे हर जगह सूंघ सकें। ये मूवमेंट इसलिए होती है कि पार्टिकल्स मुसलसल मूव करते और एक दूसरे से टकराता रहते हैं, जिसकी वजह से कलिजन ज़्यादा होती है। Effusion एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें गैस एक छोटे से सुराख या छोटे सुराखों के ज़रिए किसी कंटेनर में वैक्यूम या लोअर प्रेशर वाले रीजन में निकल जाती है। ये इसलिए होता है क्योंकि गैस के पार्टिकल्स रैंडमली और डिफरेंट स्पीड से मूवमेंट करते हैं और कभी कभार उनमें से कुछ सुराख से गुजर जाते हैं।